एपिसोड की शुरुआत में हम लियो को देखते हैं जो कि बहुत ही खुश होकर अपनी मॉम को अपने घर पर लेकर आता है और उनके लिए कुछ खाना बनाने लगता है, लेकिन उसकी मॉम उसे रोक देती है और बाहर ले जाकर उसे बताती है कि वो जल्दी ही शादी करने वाली है। उनका जो फियांसे है उसका एक बेटा भी है और वो ये चाहती है कि लियो उनके साथ जाकर रहे। जो सुनकर लियो अपसेट और गुस्सा दोनों हो जाता है और अपनी मॉम से बोलता है कि क्या आप मुझे अपनी फैमिली से मिलवाना चाहती हैं। तो उसकी मॉम बोलती है कि भले ही तुम उन लोगों से मत मिलना, पर मैं चाहती हूँ कि तुम वहाँ पर मेरे साथ रहो। जो सुनकर लियो साफ मना कर देता है और गुस्से में वहाँ से चला जाता है। आगे हम देखते हैं कि लियो खुद को गुस्से में अपने घर में बंद कर लेता है। यांगशी और उसकी पूरी फैमिली उसके पास आकर दरवाज़ा खुलवाने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो दरवाज़ा नहीं खोलता। और अब जब कमरे में बंद हुए उसे काफ़ी देर हो जाती है तो यांगशी अपने सभी दोस्तों को कॉल करके बुला लेती है ताकि वो लोग उसकी मदद कर सके। अब सभी लोग लियो से रिक्वेस्ट कर रहे होते हैं कि वो दरवाज़ा खोल दे, लेकिन वो नहीं सुनता। इसीलिए वो अब खिड़की का कांच तोड़कर उसके रूम में घुस जाता है, जहां वो देखता है कि लियो अपनी मॉम की फोटो को देखकर रो रहा था। अब हुआबियाओ रात भर लियो के साथ ही रुकता है। अगली सुबह हम देखते हैं कि यांगशी पढ़ाई कर रही होती है, जिसे इस तरह देखकर उसकी मॉम काफी खुश हो जाती है। यांगशी अपनी मॉम को टेप देती है और बोलती है कि जो भी मुझे पढ़ाई में डिस्टर्ब करे उसका मुंह आप सील कर दीजिएगा। तो उसकी मॉम खुशी खुशी टेप लेकर वहां से चली जाती है। आगे हम देखते हैं कि लियो ने अभी तक दरवाज़ा नहीं खोला होता और ना ही कल से उसने कुछ खाया था, इसलिए यांगशी की मम्मी लियो का फेवरेट खाना बनाकर खिड़की से लियो के रूम तक भिजवाती है, जिसे हुआबियाओ पिक करता है। यहाँ इन लोगों के साथ लियो के डैड भी थे और कल रात उन्हें फैक्ट्री में ही सोना पड़ा था। जो सारी बातें सुनकर लियो पूछता है कि क्या उसकी मॉम शादी करने जा रही है, जिस पर उसके डैड बोलते हैं कि उसकी मॉम शादी करे या फिर ना करे वो उनका डिसीजन है और वो उन्हें नहीं रोक सकता, लेकिन उसकी मॉम हमेशा उसकी ही रहेगी। जो सुनकर लियो और भी ज़्यादा अपसेट हो जाता है और वो वॉशरूम में जाकर अपनी मॉम के साथ वाली फोटो को फाड़ देता है। लियो बाहर आकर हुआबियाओ को अपने घर से जाने को बोलता है, लेकिन हुआबियाओ मना कर देता है और बोलता है कि जब तक तुम घर का दरवाज़ा नहीं खोलते मैं भी इस घर से नहीं जाऊंगा। लियो उससे पूछता है कि आखिर तुम ये सब क्यों कर रहे हो, तो हुआबियाओ बोलता है कि क्योंकि तुम मेरे दोस्त हो। और फिर वो उसे खाना खाने के लिए बोलता है, लेकिन लियो मना कर देता है। जिसके बाद हम देखते हैं कि यांगशी के घर पर अर्तिया और हेमी आए होते हैं लियो और यांगशी की बुक्स देने के लिए, क्योंकि वो दोनों ही आज स्कूल नहीं आए थे। जो सुनकर यांगशी की मॉम गुस्सा करने लगती है क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि आज यांगशी का स्कूल है। तो यांगशी अपनी मॉम को बोलती है कि उसे लियो की चिंता हो रही थी और वो उसके बिना स्कूल नहीं जाना चाहती। वहीं हम लियो को देखते हैं जो कि अपना सामान लेकर अपने डैड के रूम में चला जाता है और हुआबिया उसे बोलता है कि किसी को भी मेरे रूम में मत आने देना, पर रात होने पर भी वो अपने डैड के रूम से बाहर नहीं निकलता। हुआबिया उसे बोलता है कि तुम्हें खाना नहीं खाना है तो मत खाओ, मैं भी तुम्हारे साथ खाना नहीं खाऊंगा, क्योंकि अगर तुम भूखे मरोगे तो मैं भी भूखा मरूंगा। यांगशी लियो के घर के बाहर जाती है और हुआबिया उसे पूछने लगती है कि लियो कैसा है, लेकिन उसकी हालत में बिल्कुल भी प्रोग्रेस नहीं हुआ था। इसीलिए यांगशी को एक आइडिया आता है।
और वो अगली सुबह हेमी को कॉल करके किसी दूसरी आईडी से लियो के साथ चैटिंग करने को बोलती है, जिस पर हेमी भी मान जाती है और वो यांगशी की कही हुई बातें लियो को बोलने लगती है। वो दोनों अब पूरे दिन चैट करते हैं, जहां यांगशी पूरे दिन जोक्स बता बता कर लियो को हंसाने की कोशिश करती है। अगली सुबह हुआबियाओ सोचता है कि लियो किसी के भी हाथ का खाना नहीं खा रहा, इसलिए मैं उसके लिए खाना बनाता हूँ। और वो यांगशी की मम्मी से बोलकर कुछ वेजिटेबल्स मंगाता है। यांगशी की मम्मी बोलती है कि लियो की मॉम शादी कर रही है, इसका मतलब ये नहीं कि वो बाकियों की मम्मी पर भी गुस्सा निकाले, और उसे तो मेरे हाथ का खाना पसंद है फिर भी वो नहीं खा रहा, उसे बोल देना कि उसने मेरा दिल तोड़ दिया है। हुआबियाओ बोलता है कि आंटी ऐसी बात नहीं है, वो बस आपको परेशान नहीं करना चाहता, इसलिए मैं उसके लिए खाना बनाऊंगा और आप चिंता मत कीजिए, उसको बाहर निकालने के लिए अगर मुझे उसकी जान भी लेनी पड़े तो मैं ये भी करूँगा। अब जैसे हुआबियाओ पीछे मुड़ता है तो देखता है कि वहाँ लियो खड़ा हुआ है, जिसने उसकी ये बातें सुन ली थी, और वो डरते हुए उसे बोलता है कि मैं तुम्हारे लिए किचन में खाना बनाने के लिए जा रहा हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं कि हुआबियाओ लियो के लिए खाना बनाने लगता है और उसके काम करने का तरीका देखकर हम समझ जाते हैं कि उसने कभी भी खाना नहीं बनाया होगा। खाना बनाते बनाते उसने अपने गले में जो स्टोन पहना हुआ था वो कहीं पर गिर जाता है, इसलिए वो उसे ढूंढने लगता है, जिसमें लियो भी उसकी मदद करता है और उसे वो स्टोन ढूंढ कर दे देता है, क्योंकि हुआबियाओ उसे बताता है कि ये स्टोन उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हुआबियाओ उसके घर में कुछ कार्ड्स देखता है तो वो उनके बारे में लियो से पूछता है। लियो बताता है कि मैं इन कार्ड्स को कलेक्ट कर रहा था क्योंकि इनको कलेक्ट करने से मुझे वन थाउजेंड युआन मिलने वाले थे, जिन पैसों को जमा करके मैं जापान जाता, लेकिन अब इस सब का कोई फायदा नहीं है। हुआबियाओ बोलता है कि क्या हुआ, हम फिर भी इन कार्ड्स को कलेक्ट करेंगे। अब वो लोग कैलकुलेट करते हैं कि कितने नूडल्स के पैकेट मंगाने पर उसमें उन्हें कितने कार्ड्स मिल सकते हैं, इसीलिए वो अर्तिया को कॉल कर कर बहुत सारे नूडल्स के पैकेट मंगा लेते हैं और फिर वो उन सभी नूडल्स को कच्चा ही खा खा कर वो सारे कार्ड्स को कलेक्ट करते हैं। जहाँ हम देखते हैं कि बहुत सारे नूडल्स खाने के बाद उन दोनों की हालत ख़राब हो जाती है और दोनों वॉशरूम की तरफ भागते हैं। रात में यांगशी ग्रैंडमा के पास जाती है क्योंकि वो घर पर अकेली थी। ग्रैंडमा यहाँ उसे बताती है कि क्या तुम्हें पता है हुआबियाओ अपने गले में एक स्टोन पहनता है, जिस पर यांगशी हाँ बोलती है। तो ग्रैंडमा उसे उस स्टोन की कहानी बताने लगती है। यांगशी अब घर जाकर फिर से हेमी की मदद से लियो से बात करने लगती है, जहाँ वो उसे बोलती है कि मैं तुम्हें अपनी एक फ्रेंड की स्टोरी सुनाती हूँ। वो उसे बताती है कि मेरा एक दोस्त हमेशा अपने गले में एक स्टोन पहन कर रखता है जो कि उसके पेरेंट्स की आखिरी निशानी है, क्योंकि जब वो तीन महीने का था तभी उसके पेरेंट्स की एक एक्सीडेंट में मौत हो गई थी और वो पेरेंट्स उसे वो स्टोन बर्थडे गिफ्ट में देना चाहते थे, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाए थे। ये सब बताकर मैं तुम्हें ये नहीं बोल रही हूँ कि तुम्हें अपनी लाइफ उनसे कंपेयर करनी चाहिए, बस मैं तुम्हें समझाने की कोशिश करना चाहती हूँ कि हर किसी की लाइफ इम्परफेक्ट होती है, इसीलिए हमें खराब चीज़ों को भुलाकर हमेशा अच्छी चीज़ों को चेरिश करना चाहिए। जो सारी बातें सुनकर लियो भी समझ जाता है कि यांगशी यहाँ पर हुआबियाओ की बात कर रही है, इसलिए वो यांगशी से बात करने के लिए उसे कॉल करता है, लेकिन वो हेमी से कॉल पर बिजी थी, इसलिए वो हुआबियाओ के पास जाता है और उसे बोलता है कि चलो कल साथ में स्कूल चलेंगे। जो सुनकर हुआबियाओ काफी खुश हो जाता है क्योंकि दो दिन से उसे लियो की काफी टेंशन हो रही थी। और अगले दिन ये तीनों साथ में स्कूल जाते हैं।
अगले दिन हम लियो को देखते हैं जिसकी साइकिल पर कोई फुटबॉल रखकर चला जाता है, जो देखकर लियो को लगता है कि वो फुटबॉल यांगशी ने रखी होगी, इसीलिए वो उसे ले लेता है और उसके साथ स्कूल चला जाता है। स्कूल में टीचर क्लासरूम में आकर सभी लोगों को बताते हैं कि हुआबियो ने फिर से एक प्राइज मनी जीता है, इसीलिए वो हुआबियो को अपने पास बुलाकर उसे वो प्राइज और उसका जीतता हुआ मनी भी दे देते हैं। फिर टीचर सभी को बताते हैं कि मेरे पास एक गुड न्यूज़ है और एक बैड न्यूज़, जहाँ वो सबसे पहले गुड न्यूज़ देते हैं कि स्कूल उन लोगों को तीन दिन की छुट्टी दे रहा है, जो सुनकर अर्तियाओ काफ़ी खुश होता है, लेकिन बाकी बच्चे सीरियस थे। फिर टीचर उन्हें बैड न्यूज़ बताते हैं कि तीन दिन बाद उनका पहला मॉरल टेस्ट होने वाला है, जिसके बाद ये सभी लोग काफ़ी मेहनत से पढ़ाई करना शुरू कर देते हैं। तीन दिन बाद इनकी एग्ज़ाम का दिन आ जाता है और लियो और यांगशी साथ में एग्ज़ाम देने के लिए जाते हैं, जहाँ एग्ज़ाम के वक्त यांगशी को वो काफ़ी मुश्किल लग रहा था, लेकिन फिर भी वो काफ़ी अच्छे से अपना पेपर करती है। जिसके बाद हुआबिया उसे बोलता है कि फर्स्ट एग्ज़ाम हमेशा डिफिकल्ट होता है, इसीलिए परेशान मत होना। एग्ज़ाम होने के बाद हम देखते हैं कि लियो जापान जा रहा होता है अपनी मॉम की वेडिंग के लिए, जहाँ वो जाने से पहले यांगशी से बोलता है कि अगली बार मैं तुम्हें भी अपने साथ ले जाऊंगा। ये बोलकर वो यहाँ से चला जाता है। फिर हम स्कूल में टीचर को देखते हैं जो कि सभी बच्चों को बताते हैं कि टेस्ट में तुम लोगों में से किसी ने भी अच्छा परफॉर्म नहीं किया है, इसीलिए वो सभी बच्चों के पेरेंट्स को स्कूल में मिलने के लिए बुलाते हैं। हेमी की मॉम जब हेमी के मार्क्स देखती है तो वो उस पर काफ़ी गुस्सा करती है क्योंकि उसकी परफॉर्मेंस बहुत ही ख़राब थी। अब वो दोनों जब स्कूल से घर जा रहे होते हैं तो हेमी के पेट में दर्द होने लगता है, जो बात वो अपनी मॉम को बताती है, लेकिन उसकी मॉम को कोई भी फर्क नहीं पड़ता क्योंकि उन्हें तो सिर्फ उसके मार्क्स की पड़ी थी। जिसके बाद हम अर्तियाओ के डैड को देखते हैं, वो भी उस पर काफ़ी गुस्सा कर रहे होते हैं क्योंकि उसकी परफॉर्मेंस भी काफ़ी ख़राब थी और बोलते हैं कि इस बार मुझे तुम्हारी मॉम को सब कुछ बताना होगा। अर्तियाओ अब यहाँ पर अपने डैड को ब्लैकमेल करने लगते हैं और उन्हें फिर से वही कार्ड सिखाते हुए कहता है कि अगर आपने ऐसा किया तो मैं भी मॉम को सब कुछ बता दूंगा, जो सुनकर उसके डैड वहाँ से गुस्सा होकर चले जाते हैं। आगे हम यांगशी के फादर को देखते हैं जो कि टीचर से बात करने के लिए आते हैं। तो टीचर बताते हैं कि यांगशी हाल ही में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही थी, लेकिन इस टेस्ट में उसके मार्क्स बिल्कुल भी अच्छे नहीं आए हैं और इस मार्क्स से उसे किसी भी कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलेगा, जो सुनकर उसकी डैड को यांगशी की टेंशन होने लगती है। वहीं हम हुआबियाओ को उसके घर पर देखते हैं जहाँ कोई उसे पार्सल रिटर्न करने के लिए आता है और उन पार्सल के अंदर वही मिठाई थी जो कि उसकी ग्रैंडमा उस दिन पैक कर रही थी। हुआबियाओ ग्रैंडमा को बोलते हैं कि आपने ये मिठाइयाँ जहाँ भी भेजी थी वो लोग या तो मर चुके हैं या फिर वो लोग अब उस जगह पर नहीं रहते। हुआबियाओ पूछता है कि आपने ये पार्सल क्यों भेजे थे, तो ग्रैंडमा उसे साफ साफ मना कर देती है कि मैंने किसी को भी नहीं भेजा। पर हुआबियाओ ने ग्रैंडमा को खुद ये पार्सल पैक करते हुए देखा था, इसलिए वो फिर से ग्रैंडमा से पूछता है, लेकिन ग्रैंडमा फिर से उसे मना कर देती है कि उन्होंने ये पार्सल नहीं भेजे थे, जो सुनकर हुआबियाओ समझ जाता है कि जरूर ग्रैंडमा के साथ कुछ ना कुछ तो गड़बड़ है। इधर यांगशी की मॉम घर पर उस पर काफी गुस्सा कर रही होती है क्योंकि उसके मार्क्स अच्छे नहीं आए होते, इसीलिए यांगशी गुस्से में अपने घर से भागकर हेमी के पास जाती है, जहां हेमी भी उसके पास आकर काफी रोती है और बोलती है कि अब वो अपनी मॉम को नहीं झेल सकती। दूसरी तरफ हम हुआबियाओ को देखते हैं जो कि ग्रैंडमा का टेस्ट करवाने के लिए उन्हें हॉस्पिटल लेकर जाता है, जहां उसे पता चलता है कि ग्रैंडमा को अल्जाइमर डिजीज हो गई है, जिसमें पेशेंट धीरे धीरे अपनी मेमोरीज को भूलने लगता है, जो सुनकर हुआबियाओ रोने लगता है पर वो ये बात ग्रैंडमा को नहीं बताता। जिसके बाद हम लियो को देखते हैं जो कि जापान से वापस आ चुका था। वो यांगशी को एक नया हेयर क्लिप देता है और साथ में उसे फुटबॉल भी दिखाता है। यांगशी उसे बता देती है कि ये फुटबॉल मैंने नहीं बल्कि तुम्हें किसी और ने दिया था। तभी हमें फ्लैशबैक से पता चलता है कि हुआदेंग एक बैले डांस परफॉर्मेंस के लिए हांगकांग गई होती है। तभी उसे अपनी टीचर से लियो की कंडीशन के बारे में पता चलता है कि उसकी मॉम दूसरी शादी करने के लिए जा रही है, इसीलिए लियो ने खुद को घर में बंद कर लिया है। जो सुनकर हुआदेंग को लियो की काफ़ी फिक्र होती है और वो अपनी मॉम को परफॉर्मेंस कैंसिल करके वापस से चलने को बोलती है, पर उसकी मॉम ऐसा नहीं कर सकती थी। और अब हुआदेंग के परफॉर्म करने की बारी भी आ जाती है, जहाँ हुआदेंग पहले तो काफ़ी नर्वस होती है, लेकिन फिर वो स्टेज पर जाकर लियो के साथ बिताए हुए मोमेंट्स को याद करके बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस देती है। जिसके बाद हुआदेंग यांगशी से मिलने के लिए आती है, जहाँ वो उसे बोलने लगती है कि मैं तुमसे ज़्यादा अच्छी दिखती हूँ, मैं डांस भी कर सकती हूँ और मेरी मैथ्स भी तुमसे ज़्यादा अच्छी है, लेकिन फिर भी लियो मुझे लाइक नहीं करता। तो यांगशी उसे बोलती है कि तुम खुद को मुझसे कंपेयर करना बंद करो। हुआदेंग फिर उससे पूछती है कि तुम लियो के बारे में क्या सोचती हो, तो यांगशी बताती है कि हम दोनों सिर्फ दोस्त हैं। जो सुनकर हुआदेंग काफ़ी खुश हो जाती है और वहाँ से जाने लगती है। पर उसके जाने से पहले यांगशी उससे पूछती है कि क्या लियो को फुटबॉल पसंद है, जिस पर हुआदेंग हाँ बोलती है। तो यांगशी उसे बोलती है कि तुम मुझसे ज़्यादा लियो को काफ़ी अच्छे से जानती हो। प्रेजेंट में यांगशी लियो को बता देती है कि हुआदेंग ने ही तुम्हें फुटबॉल गिफ्ट में दी थी क्योंकि तुम्हें फुटबॉल काफ़ी पसंद है। जिसके बाद हम हुआदेंग की मॉम को स्कूल में देखते हैं, जहां वो टीचर से बोलती है कि आप हुआदेंग से बात कीजिए क्योंकि उसे इतना अच्छा चांस मिला है हांगकांग बैले में पार्टिसिपेट करने का, लेकिन वो उसे रिफ्यूज़ कर रही है। असल में हुआदेंग जिस कॉम्पिटिशन में गई थी उसमें उसने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया था, जिसकी वजह से उसे फर्स्ट प्राइज़ मिला और उसे हांगकांग बैले में पार्टिसिपेट करने का मौका भी मिला है। और अगर वो उस बैले ग्रुप को ज्वाइन करती है तो उसे बिना स्कूल में पढ़े भी उसकी ग्रेजुएशन डिग्री मिल जाएगी, लेकिन हुआदेंग ऐसा करने से मना करती है। हुआदेंग अब अपनी मॉम के पास जाती है तो उसकी मॉम उसे पूछती है कि आखिर तुम इतना अच्छा मौका क्यों गंवा रही हो। तो हुआदेंग बोलती है कि मॉम मैं हांगकांग बैले में ज़रूर जाऊंगी, लेकिन इस साल पढ़ाई पूरी करने के बाद, क्योंकि मैं अपने दोस्तों के साथ ये प्रीशियस ईयर मिस नहीं करना चाहती। उसकी मॉम उसे समझाती है कि ग्रेजुएशन डिग्री तो तुम्हें वैसे भी मिल जाएगी, तो फिर तुम ये सब क्यों कर रही हो सिर्फ अपने दोस्तों के लिए। पर उसकी मॉम को पहले से ही पता था कि हुआदेंग ये सब लियो के लिए कर रही है क्योंकि वो लियो को बहुत ही पसंद करती है और भले ही लियो उसे पसंद ना करता हूँ, पर वो अपना ये प्रीशियस टाइम लियो के साथ बिताना चाहती है। जिसके बाद हम हुआबियाओ को देखते हैं जो कि सुबह सुबह ग्रैंडमा को घर में ही लॉक करके स्टॉल लगाने के लिए चला जाता है, क्योंकि उसे लग रहा था कि अगर ग्रैंडमा के लिए कहीं बाहर जाएंगी तो वो अपनी बीमारी की वजह से ट्रबल में फंस सकती हैं। स्टॉल लगाने के बाद वो वहीं पर बैठकर अल्जाइमर डिजीज को ट्रीट करने के लिए कुछ हर्ब्स के बारे में लिख रहा होता है। तभी वहाँ पर अर्तियाओ आता है तो हुआबियाओ उसे बोलता है कि उसे ये सारी हर्ब्स चाहिए, जो सुनकर अर्तियाओ मान जाता है और उससे पूछता है कि क्या तुम बीमार हो। दूसरी तरफ हम यांगशी की मॉम को देखते हैं जो कि डिनर टेबल पर खाना लगा रही होती है। तभी वहाँ पर यांगशी का भाई चाओ आता है जो अपने बैग से एक लेटर निकाल कर अपने पेरेंट्स को दिखाता है। उस लेटर में लिखा हुआ आता है कि चाओ को एम I T की पढ़ाई करने के लिए अमेरिका भेजा जा रहा है, वो भी scholarship के साथ, जो देखकर उसके पेरेंट्स तो काफी खुश हो जाते हैं। पर चाओ उन लोगों को बताता है कि वो अमेरिका जाकर पढ़ाई करने की बजाय यहीं पर अपना बिजनेस करना चाहता है।
जो सुनकर उसके पेरेंट्स पूछते हैं कि भला तुम ऐसा क्यों करना चाहते हो, तो चाओ बताता है कि मेरा बचपन से ही बिजनेस करने का सपना है और जो भी चीज़ें मैंने इन्वेंट करी है मैं उन सब से ही अपना बिजनेस शुरू करूंगा। जो सुनकर उसके पेरेंट्स नाराज हो जाते हैं। उसके डैड बोलते हैं कि तुम्हें ये सब बेकार के काम करने की जगह अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए और वो उसे इस बारे में फिर से सोचने के लिए बोलते हैं। तो चाओ बोलता है कि मैंने तो पहले से ही सोच लिया है। जो सुनकर उसके पेरेंट्स गुस्से में उठकर वहां से चले जाते हैं। अगले दिन स्कूल में लियू हुआदेंग को thanks बोलता है उसे फुटबॉल गिफ्ट करने के लिए, जो सुनकर हुआदेंग स्माइल करती है। फिर लियू उससे पूछता है कि तुमने बैले कंपटीशन पास क्यों नहीं किया, जिस बात का हुआदेंग कुछ भी जवाब नहीं देती, क्योंकि असल में उसने बैले कंपटीशन तो जीत लिया था और उसे ऑफर भी मिला था हांगकांग जाने का, लेकिन उसने लियू की वजह से जाने से मना कर दिया था क्योंकि वो उसके साथ ही अपना फाइनल ईयर कंप्लीट करना चाहती थी। लेकिन वो लियो को ये सारी बातें नहीं बताती। लियो उसे बोलता है कि क्या तुम इंग्लिश की वजह से वो कंपटीशन पास नहीं कर पाई, जिस पर हुआदेंग हाँ बोलती है। तो लियो बोलता है कि चिंता मत करो, तुम पढ़ने के लिए मेरे घर आ सकती हो और अगली बार जरूर ट्राई करना, जिस पर हुआदेंग भी स्माइल करते हुए मान जाती है। जिसके बाद हम अर्तिया को देखते हैं उसके डैड भी उसे अच्छे मार्क्स ना लाने के लिए डांट रहे थे। वो उसका बैग चेक करते हैं तो उसमें उन्हें वही जड़ी बूटियां मिलती हैं जो कि हुआबियाओ ने अर्तिया को लाने के लिए कही थी। तो उसके डैड कहते हैं कि तुम्हारे दोस्तों में यही सब यूजलेस काम करने के लिए बुलाते हैं और यांगशी और हिमी भी तुम्हारी तरह बेवकूफ़ हैं। जो सुनकर अर्तिया को गुस्सा आ जाता है और वो बोलता है कि आप मेरे दोस्तों के बारे में ऐसा नहीं बोल सकते। फिर वो अपनी मॉम को कॉल करके अपने डैड के कारनामों के बारे में बता देता है, जो देखकर उसके डैड को भी गुस्सा आ जाता है और वो अर्तिया को एक थप्पड़ लगा देते हैं। इसीलिए अर्तिया भी गुस्से में घर से बाहर चला जाता है। अब हम फिर से यांगशी को देखते हैं जिसकी मॉम उसे म्यूजिक सीखने के लिए बोलती है, क्योंकि उनके पड़ोस में एक बच्चे ने म्यूजिक सीखकर अपने मार्क्स इंक्रीज किए थे, तो उन्हें लग रहा था कि अगर यांगशी भी म्यूजिक सीखेगी तो उसके मार्क्स भी इंप्रूव हो जाएंगे, लेकिन यांगशी वो सीखने से साफ मना कर देती है। अगले दिन स्कूल में हुआ बियाओ लियो से यांगशी के बारे में पूछता है क्योंकि आज वो स्कूल नहीं आई होती, लेकिन लियो को उसके बारे में कुछ नहीं पता था। तो फिर वो उसे अर्तियाओ के बारे में पूछता है क्योंकि वो भी आज स्कूल में नहीं आया था। स्कूल खत्म होने के बाद लियो यांगशी के घर जाता है, जहाँ उसके पेरेंट्स को पता चलता है कि आज यांगशी स्कूल में नहीं गई थी, जिस वजह से वो काफी परेशान हो जाते हैं कि आखिर वो कहाँ गई। इसीलिए सभी लोग उसे ढूंढने के लिए निकल जाते हैं, जहाँ ढूंढते ढूंढते यांगशी की मॉम चाओ और लियो तीनों अर्तियाओ के घर पर पहुंचते हैं और देखते हैं कि यांगशी सुबह से वहीं पर है। चाओ उसे घर चलने के लिए बोलता है, लेकिन यांगशी मना कर देती है क्योंकि वो अपनी मॉम की बार बार पढ़ाई पर प्रेशर देने की वजह से काफी परेशान हो गई थी। यांगशी की मॉम उसे समझाती है कि जब तुम छोटी थी तो तुम्हारे डैड और मैंने तुम्हारी हर जरूरत पूरी करने की कोशिश की, लेकिन अब जब तुम लोग बड़े हो गए तो तुम अपने फैसले खुद लेना चाहते हो। वो यांगशी से बोलती है कि ये तुम्हारे ऊपर है कि तुम अच्छी यूनिवर्सिटी में जाना चाहती हो या फिर बेकार। फिर वो चाओ से भी बोलती है कि ये भी तुम्हारी चॉइस है कि तुम अमेरिका जाकर पढ़ना चाहते हो या फिर अपना बिजनेस करना चाहते हो, लेकिन अगर कभी भी तुम लोगों को अपने लिए हुए फैसलों पर पछतावा हो तो घर वापस आ जाना। ये सब बोलकर यांगशी की मॉम वहां से चली जाती है।
अगले दिन हम इन सभी को हुआबियाओ की ग्रैंडमा के स्टॉल पर देखते हैं। ये सभी लोग हुआबियाओ की मदद कर रहे थे क्योंकि अब इन लोगों को ग्रैंडमा की बीमारी के बारे में पता चल चुका था। जिसके बाद यांगशी अपने घर जाकर अपनी मॉम को बर्थडे विश करती है क्योंकि आज उनका बर्थडे था, पर उसकी मॉम उसकी किसी भी बात का जवाब नहीं देती और अपने रूम में चली जाती है। यांगशी उन्हें खुश करने के लिए वो वायलिन प्ले करती है जो कि उसकी मॉम ने उसे ला कर दिया था, लेकिन वो उतना बेसुरा प्ले कर रही थी कि उसके डैड उसे बाहर आकर रोक देते हैं। यांगशी अब हुआबियाओ के घर जाती है जहाँ वो उसे बोलती है कि मुझे नहीं लगता कि मैं अपनी फैमिली से कभी क्लोज हो पाऊंगी। हुआबियाओ उसे बोलता है कि मुझे तो अपने पेरेंट्स की कोई भी मेमोरी याद नहीं है क्योंकि उस वक्त मैं काफ़ी छोटा था, इसलिए मैं तुम्हें ये नहीं बता सकता कि तुम कैसा फील कर रही हो, पर तुम्हारी फैमिली काफ़ी अच्छी है और तुम्हारी मॉम भी तुम्हारी बहुत केयर करती है। अगले दिन यांगशी जब स्कूल से आती है तो देखती है कि घर में कोई भी नहीं है और पूरा घर का सामान बिखरा हुआ है, इसलिए वो सारा सामान समेटने लगती है और जब वो कूड़ा फेंकने के लिए बाहर जाती है तो वो चाबी घर के अंदर ही भूल जाती है, जिसकी वजह से डोर लॉक हो जाता है। इसी बीच हम लियो को देखते हैं जिसके डैड उसे बताते हैं कि उन्हें फैक्ट्री से निकाल दिया गया है। तभी वहाँ पर यांगशी आ जाती है जो उन लोगों से पूछती है कि क्या उनके पास उसके घर की चाबी है, तो लियो के डैड बताते हैं कि वो उसकी घर की चाबी ऑफिस में ही भूल आए हैं, इसीलिए यांगशी चाबी लेने के लिए फैक्ट्री जाने लगती है। रास्ते में उसे हुआबियाओ मिलता है जो कि उससे मिलने के लिए आया था। तो यांगशी उसे बताती है कि मैं अपनी घर की चाबी लेने के लिए फैक्ट्री जा रही हूँ और तुम लियो के घर पर ही रहकर वेट करो। हुआबियाओ जब ऊपर जाता है तो वो लियो के डैड को बात करता हुआ सुन लेता है जो उसे बता रहे थे कि यांगशी की मॉम को भी जॉब से निकाल दिया गया है और अब वो हाउस कीपिंग का काम कर रही हैं। जो सुनकर हुआबियाओ वहाँ से भागते हुए जाता है ताकि वो यांगशी को रोक सके, लेकिन यांगशी तब तक फैक्ट्री में जाकर अपनी मॉम को टॉयलेट साफ करते हुए देख लेती है। यांगशी यहाँ अब अपनी मॉम को देखकर रोने ही वाली थी, लेकिन तभी वहाँ पर हुआबियाओ आ जाता है जो कि यांगशी को वहाँ से ले जाता है। यांगशी अब काफी दुखी होती है तो लियो और हुआबियाओ उसे कंसोल करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो तो सिर्फ रोए जा रही थी। यांगशी अब लियो से बोलती है कि मेरी मॉम फाइनेंस डिपार्टमेंट की हेड थी और वो एक टॉयलेट क्लीनर है, वो लोग उनके साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं, मैं इन लोगों को नहीं छोड़ूंगी। तो लियो उसे कंसोल करता है। अगले दिन यांगशी न्यूज़ में देखती है कि इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के चलते काफ़ी सारे वर्कर्स को जॉब से निकाल दिया गया है, जिसके बाद लियो के डैड भी दूसरी सिटी में जॉब ढूंढने के लिए निकल जाते हैं क्योंकि उन्हें पता था कि यहाँ पर जॉब करना काफ़ी मुश्किल होगा और वो लियो को अपना ध्यान रखने के लिए बोलते हैं। जिसके बाद हम यांगशी की मॉम को देखते हैं जो कि एक जगह बेंच पर बैठी हुई थी। वहाँ पर यांगशी के डैड आते हैं और उन्हें घर चलने के लिए बोलते हैं, लेकिन वो घर जाने से मना कर देती है और बोलती है कि पता नहीं मैं यांगशी को कैसे फेस करूंगी। यांगशी के डैड बोलते हैं कि तुम यांगशी की मॉम हो और भला तुम उसे क्यों फेस नहीं कर सकती, बहुत सारे लोगों को जॉब से निकाला गया है और उन सभी के भी बच्चे हैं, तो क्या वो लोग अपने घर नहीं जाते। वहीं हम हुआबियाओ को लियो के घर पर देखते हैं जहाँ हुआबियाओ उससे पूछता है कि तुम्हारे डैड को फैक्ट्री से क्यों निकाला गया, तो हुआबियाओ बताता है कि एक मोटे डायरेक्टर ने मेरे फादर की रिपोर्ट कर दी थी क्योंकि उन्होंने फैक्ट्री से एक खराब कांच का टुकड़ा लिया था मेरे घर की खिड़की को रिपेयर करने के लिए, लेकिन उसने ये इल्ज़ाम लगाया कि मेरे फादर ने उस शीशे को चुराया है और यांगशी की मॉम को भी इसलिए निकाला गया क्योंकि वो मेरे डैड की साइड ले रही थी। लियो बोलता है कि अगर वो मोटा डायरेक्टर मुझे कभी मिल गया तो मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। दूसरी तरफ यांगशी का भाई भी उसे यही सारी बातें बता रहा होता है, तो यांगशी भी सोच लेती है कि वो उस मोटे डायरेक्टर से बदला जरूर लेगी। अगले दिन हम इन सभी को लियो के डैड की फैक्ट्री में देखते हैं, जहां ये लोग मिलकर उस मोटे डायरेक्टर को सबक सिखाने का फैसला करते हैं। और क्योंकि वो लड़कियों को देखकर एकदम लट्टू हो जाता था, इसीलिए वो लोग अपने प्लान के अकॉर्डिंग हेमी को उसके सामने भेजते हैं, जहां वो उसे वॉशरूम का रास्ता पूछती है तो वो डायरेक्टर उसे वॉशरूम की तरफ ले जाने लगता है, लेकिन लियो आकर उस पर्सन से टकरा जाता है। तभी हुआबियाओ वहां पर आकर उसके चश्मे पर चढ़ जाता है, जिससे अब उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। ये सब करने के बाद हेमी भी वहां से भाग जाती है। तभी अर्त्याओ ऊपर से उस डायरेक्टर पर गंदा पानी फेंक देता है, इसलिए अब खुद को क्लीन करने के लिए डायरेक्टर वॉशरूम की तरफ जाता है, लेकिन हुआबियाओ ने वॉशरूम की नेम प्लेट्स बदल दी थी, इसीलिए वो डायरेक्टर लेडीज वॉशरूम में चला जाता है, जहां जाकर उसे बहुत पिटाई पड़ती है। फिर वो लियो और उसके ग्रुप को ढूंढने लगता है, लेकिन वो लोग उसे कहीं पर भी नहीं मिलते क्योंकि वो तो वहां से भाग चुके थे। घर आने के बाद यांगशी को अपने पेरेंट्स से पता चलता है कि उस डायरेक्टर को जल्दी ही जॉब से निकाल दिया जाएगा, जो सुनकर वो काफी खुश होती है। फिर वो हुआबियाओ के घर जाकर उसे सिंगिंग सिखाने के लिए बोलती है, क्योंकि उसकी मॉम ने उसे म्यूजिक सीखने के लिए कहा था। ये दोनों साथ में बहुत ही अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं पर खत्म हो जाता है। तो गाइज ये थी आज की वीडियो एंड I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक कर कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे फिर मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए गुड बाय।